फिल्म इंडस्ट्री की एक अक्ट्रिस शादी के तीन महीनों में ही बन गई माँ इस अक्ट्रिस ने बच्चा पैदा होने के दो महीनों बाग फैन्स को सोशल मीडिया के थूँ इनफॉर्म किया कि कैसे ये अक्ट्रिस में में ही माँ बन चुकी थी लेकिन दो महीनों तक बच्चा जो है आईसियू में था प्रीमेच्यूर बेबी था इसलिए इस आक्ट्रिस ने लोगों को इनफॉर्म नहीं किया कि ये मा बन चुकी है आपको बता दे ही कि ये आक्ट्रिस और कोई नहीं बलकि ब्यूटी क्वीन दिया मिर्जा है दिया मिर्जा ने इसी साल February 14 को वैभव रेखी के साथ दूसरी शादी की थी इससे पहले दिया और वैभव दोनों ही शादी शुदा थे दोनों ने अपने अपने पार्टनर्स से तलाक लिया और वैभव जो की एक बिजनसमेन है उनकी एक बेटी भी है दिया मिर्जा ने Valentine's Day के दिन ही वैभव के साथ शादी की शादी के देड़ महीने बाद दिया मिर्जा ने अपना baby bump flaunt करते हुए बताया कि कैसे वो mother बनने वाली है तब काफी controversy भी हुई थी लोगों ने कहा कि शादी के देड़ महीने में ही pregnant होना तो समझ आता है लेकिन डेड़ महीने में baby bump कैसे आता है लोगों ने कहा कि दिया मिर्जा शादी से पहले ही pregnant थी और दिया ने शादी जो है इसलिए जल्दबाजी में की तब दिया ने एक statement दिया था और बताया था कि कैसे जब वो शादी की तयारिया कर रही थी तब उन्हें पता चला था कि वो pregnant है यानि कि शादी के पहले वो pregnant थी इस बात को खुद दिया ने confirm किया दिया ने अब एक post लिख कर share किया है कि उनका जो बच्चा है वो मे 14 को ही पैदा हो चुका था premature बेबी था इसलिए दो महिनों तक ICU में ही रखना पड़ा दिया मिर्जा को बेबी boy हुआ है दिया मिर्जा ने आज बच्चे के जन्म के अनाउंस्मेंट के साथ साथ बच्चे का नाम भी अनाउंस किया अव्यान आजाद रेखी उन्होंने अपने बेटे को नाम दिया है दिया मिर्जा ने बताया pregnancy complications के कारण उन्हें मई के महिने में ही c-section करवाना पड़ा और बच्चे को जन्म देना पड़ा और तब से लेकर अब तक neonatal ICU में डॉक्टर्स और नर्सिस बच्चे की देखरेक कर रहे थे उन्हें pregnancy के दौरान ही एक बहुती severe bacterial infection हुआ था जिसके तहत तुरंट treatment किया गया और उन्होंने बच्चे को जन्म दिया इस post के अंत में दिया मिर्जा ने अपने fans को thanks कहा है wishes के लिए और ये भी कहा है कि हमें हमारी privacy प्रदान करें आपको बता दें कि दिया मिर्जा ने साहिल सांगा के साथ पहली शादी की थी और 2019 में उन्होंने साहिल के साथ divorce ले लिया था